आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल नक्षतर आज पूर्वा भालगुनी रहने वाई दिन के दो बच का 34 में तक नदुपन उत्तरा भालगुनी नक्षतर आरंब हो जाएगा वरत्योहर में आज मदन द्वासी है साथी त्रिपोस्कर योग दिन के दो बच का 34 मेंट से लेकर रातरी के 10 बच कर 49 में तक आज रहन सकते हैं मित्रों आज का संपूर्ण रासीफल के वीडियो अगर आपको पसंद आता तो वीडियो को लाइक तुझा रोकाए साथी कमेंट बक्स में जै माता दी जोग लिखे हैं मित्रों आज के 12 रासीफल हम जाने इससे पहले आए एक नज़र डालें आज के ग्रहों की स् आज सूरेख गुरु दोने ग़रें 7 में सिंग रासीम चन्दरमां सिंग रासीम, केतु कन्यांसी में मंगल शनी दोने ग्रासीम, शुकृ, बुद, राहू 3 मीम रासीम वीडित है मेस आसिम चंदरमा पांच में इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्लसुरूप नीजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बतलाव के संकेत मिल सकते हैं नोकरी और कारोबार में आपको अपने व्याभार को और विच्छा करने की जुरूरत है अचनक से कहीं यातरा पर जाने के योग बन सकते हैं काम काज में आपको सफलता भी मिल सकती है ओफिस में या फिल्ड में ज़्यादा समय देना पर सकते आपको आज कुछ नाकारात्मक स सोचों से बचें इससे आपके कार्य बाधित हो सकते हैं। व्यापार उधन की बातकर भुतिक सुकस्विद्वली चीजों में बढ़ोत्री होगी, व्यापार में भी मुनाफा होगा। साथी नौकरी के लिए अनुकूल इस्थिति आपकी बनी रहेगी। अपने व्यापार मे भी आप विर्दी कर पाएंगे विद्यार्थी की बात कर विद्यार्थियों को ज़्यादा मेहनत करना पर सकता है मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको उतना ही मिलेगा तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल न रखें स्वास्थिक के बात के स्वास्थिमें उत्वर चरहों की योग बन रहें लेकिन भोजन समद्धित अगर कुछ दिकते हैं तो वो खट में भी होंगे जिवनसाथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा लेकिन जिवनसाथी के साथ वाद व्यवाद में ना परें लगाई जगर की संभाबना भी बन रही है आज के इन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग स्लेटी कलर लकी नम्मर आठ रहने वाल है बात करेंगे वरिशासी की बात करेंगे तो आज कही भी धन्यवेस करने से बचेंगे हानी हो सकती है आज आपके पैसे ज्यादा खर्च हो सकते हैं लापरवाही और संकोच में ना परें इससे आपको और आपके केरियर में दोनों में हानी हो सकती है अपने व्यापार में यूजना बत्तरी के से आगे बनेंगे तो आपको फायता होगा विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों के लिए आज करी अनुकूल है मेहनद चादा करना पर सकता है लेकिन मेहनद करेंगे तो सफलता की प्राप्ती भी होगी स्वास्त की बातकेट आज आपको सर में दर्द रह सकता है साथिक कफ का सामना भी करना पर सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान रखें और ठंडी चीये खाने से बिल्कुल बचें प्रेम समंद की बात के तो आज आपका व्यवाहिक जीवन सुख में रहेगा लेकिन जीवन साथिक के स्वास्त का ध्यान रखें और विवाहित लोगों को प्रेम समंद में सफलता मिलने के योग बन रहें प्यार के जहार करने के लिए आज के अच्छा रहने वाला है आज के इन बेशन से बनी वे चीएं खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सभी प्रकार के चमकीले रंग लखी नमर साथ रहेगा बात केंगे मिथुनरासी की मिथुनरासी मिचंदरमा तीसे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें अगर ज़रूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह करके ही बड़ा फैसला ले कामकाज में आपको सफलता मिलेगी पुराना दोस्त भी आपको मिल सकता है आपके संतान को कश्ट भी हो सकता है तो उसका ध्यान रखें किसी मित्र से आपकी अनबन हो सकती है तो अपनी वानी पर नियंतन रखें परिवार के साथ किसी धार्मिक यातरा पर जाने की योग भी बन सकते हैं भगवान के परति आपकी आस्था बढ़ेगी व्यापार उधन की बातकर किसी प्रियेजन की मदद से व्यापार में विर्धी आपकी हो सकती है माता पिता से भी आर्थिक सही होग आपको मिल सकता है आज कहीं अगर आप निवेस करेंगे तो फायदे में रहेंगे व्यापार में नए अनुबंद हो सकते हैं कुल मिलाकर आपका आर्थिक पाक्षाज बहतर रहेगा विद्यार्थी की बात करेद विद्यार्थियों के लिए आज के दिन पढ़ाई में थोई चिंता और निराशा रह सकती है, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकल कर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता तब ही मिलेगी स्वास्थ की बात करेद गले हमूर से समंधित कुछ परेशानिया रह सकती है तो अपने स्वास्थ का ध्यान रखें प्रेम समंध की बात करेद प्रेम समंधों के लिए आज के इन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है आज आपको कई तरह के च्छाओं की पूर्ती हो सकती है व्यवाहिक जीवन में समरस्ता आपकी बनी रहेगी आज किन चने की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंकाला रहें लखी नमर साथ रहेगा बात कें करकरासी की करकरासीम चन्तरमा दूसरे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको नदी की दोस्तों और प्रेमी जोनों से मदद मिल सकती है किसी बुजुर्ग या अनभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान भी हो सकता है आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीएं सिखा सकती है आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है तो अपने गुस्से पर नियंतन रखें आप मिस्वास से आज परिपून रहेंगे परन्तु आए में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें सब ठीक हो जाएगा समाज में आपको मान समान की प्राप्ति भी होगी व्यापार उधन की बातकर आज व्यापार करने बारे जातकों के आए में कमी आ सकती है व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना ले आपकी खर्च भी आज बरहेगी विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलताई भी मिलेगी तो अपने पढ़ाई में मन लगवें स्वास्त की बात के ठकान हो सकती है नेंद में कमी आ सकती है पुराने रोग आपको आज परिशान कर सकते हैं तो अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखें प्रेम समन्द की बात के दाम पत्ते जीवन की खुशियां बर सकती है प्रेमियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है अनुकूल नतीजे मिलने की योग भी बन रहे हैं और विवाही जातकों के लिए आज विवाह के पस्ताओं भी आ सकते हैं आज किन लोहे के बर्तन में खाना पकाएंगे खाना खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके अज़का सुबरंग क्रीम कलर लखी नुमर रहेगा दो बात केंगे सिंग रासी की सिंग रासिम चंद्रमा पर्थमस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको आपके भाईयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा काम धंधा बरहाने के लिए जो भी महनत आपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको आप मिलेगा आपके सोचे हुए काड़ी पूरे हो सकते हैं अपने अक्रामक रविये की बज़े से आप परिसान थोरे से रह सकते हैं आज किसी से कर्ज बिलकुल ना ले नोकरी करने वारी जातकों के अपने सीनियर अधिकारी कों साथ समंध भी गर सकते हैं तो इसमें साध्वानी भी बड़ते हैं व्यापार अधन की बात के आपकी आए में बरहुतरी होगी व्यापार्यों के लिए आज किन अच्छा रहेगा आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाब्दा एकसीद हो सकता है लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें विद्यार्थी की बात केद विद्यार्थियों के लिए सफलता की योगबंध है मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात के आज आपको गैस और एसिलिटी का सामना करना पर सकता है तो अपने भोजन पर ध्यान दे और परहेज भी करें प्रेम समन्त की बात का जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है, दामपत्य जीवन आपका मदोर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज के इन अच्छा रहने वाला है, आज के इन अरहर की दाल खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सु रहने वाली है, कारी छेतर में अधिकारी आपसे परसन न रहेंगे, रुके हुए फसे हुए कारी भी आपके हो सकते हैं, वानी पर अपने नियनतर रखें, ज्यादा आत्मिस्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, काम इसे आपके बिगर सकते हैं, आज आपको अपनी बा प्रादकेत, विद्यार्थीयों को सफलता प्राप्द करने के लिए ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे, उन्हें सफलता की प्राप्दे भी जरूर होगी, प्रेम समbl की बात बात कर्म को आजप साभ भानी बरते हैं, मौसमि विवा रहेगा आपके लिए आज का सुब्रन नीलारा निलकी नमर दो रहने वाला है। बात करेंगे अब तुलारासी की। कोई भी फैसला जल्दबाजी में नालें, आज आपके ज्यादातर सौक पूरे होंगे। खईदारी की योग बन रहे हैं आपके लिए जिसके कान आपका खर्च भी बढ़ेगा। विद्यार्थी की बात करेंगे विद्यार्थियों को सफलता प्राप्ति के लिए ज्यादा मह महित करने की आवश्य सकता है, तो महित में किसी प्रकार की कोई कमी ना रखें। स्वास्त की बात करें, आज आपके स्वास्त मुतरा चरहाओ आ सकता है, ठकान और अलज से भी बना रहेगा, मन में थोड़ी चिरचिरापन भी रह सकती हैं। तो अपने स्वास्त का ध्यान प्रेम समन्द की बात करें, तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है, आपके प्रेम समन्द मजबूत होंगे, पती पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी। आज के इन बेशन से बनी वीचिये खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके आज का सुबरं गुलावी रंग, लखी नमबर रहेगा पांच, बात करेंगे विश्ची करासी की, विश्ची करासीम चंदरमा दसमें स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुप आज किसी पर ज़्यादा भरोसा करने से बचें, कारे छेत में अधिकारी आपसे परसन न रहेंगे, आपके आत्मिस्वास में बढ़ोतरी होगी, मकान, जमीन, चायदात से समंदित मामले आपके अज सुलच सकते हैं, नए लोगों से दोस्ती हो सकती है, आज आपकी बोली गई बातों का, गलत अर्थे भी निकाला जा सकता है, तो अपनी वानी पे नियंतन रखें जो भी बोलें, सोच समझ कर ही बोलें, कहीं घूमने फिरने के योग भी आज बन सकते हैं, व्यापार और धन की बातकरत, आज व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है, कहीं निवेस करना चाहते हैं, तो लोगों की सलाह निश्ची तोर पर लें, खर्चों में आ पुरानी बिमारी आपको आज परिशान कर सकती है प्रेम समंद की बात करत आज अपने जीवन साथी के परती सकारतमक विचार रखें उनकी भावनाओं का समान करें साथी आने वाज दिनों के महत्पूर्ण कामों की योजनाए उनके साथ सेयर करें इससे आपके समंद बहतर ह आज के इंचांदी के बरतन में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाइट ग्रीन कलर लकी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपक के साथ भी कर पाएंगे दोस्तों के तरब से कुछ अच्छी खबर मिल सकती है संतान से सुख मिलेगा पारिवारिक मामले में थोड़ी उल्जहन आपकी बढ़ सकती है धैरी में भी कमी आ सकती है कारी छेत में आपके इस्तिति में सुधार संभव है व्यापार और धन की बा पत्री होगी जिससे लक्ष को प्राप करने में आपको आसानी भी होगी स्वास्त की बात के स्वास्त आपका ठीक ठाक रहेगा लेकिन अपने पिता के स्वास्त पर आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उनका स्वास्त है थोड़ा डगमगा सकता है प्रेम समन्द की बात पहेदरंग लखी नमबर पांच रहने वाला है। बात केंगे मकर रासी की। मकर रासीम चंद्रमा आठमें इस्थान में विराजित है। जिसके प्रसुप आज आपके समाजी कारियों की महतत्ता बनी रहेगी। और कारी छेत में बदलाओ हो सकता है। आई के साथों में बढ़ोत्री होकी खर्च भी आपका बढ़ेगा। विद्नेस पार्टनर की मदद से व्यापार में लाब भी होगा। मकान या भूमी समंदित कारियों में थोरी चिंत आपके अरे रह सकती है। विद्यार्थियों के विद्यार्थियों के लिए आज के न मेहनत भर रह सकता है। ज्यादा मेहनत का आपको कम फल भी प्राप्त हो सकता है। फिर भी मेहनत में किसी प्रकार के कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्तिक की बात के तो आज की दिन धकान और अलस्य से परेसान रह सकते हैं। आपके लिए आज का सुब्रम गुलावी रेंग लखी नमर 9 रहेगा। बात केंगे अब कुम्रासिकी। कुम्रासिम चंद्रमा साथमें स्थान में विराजित है। जिसके फ्रसुप घर परिवार के स्थिती में सुधार लाने के आपके विचारों को समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम पूरे हो सकते हैं तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद भी मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे कुछ पुनाने मामले आपके असुलत सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाव से खेल भी सकते हैं तो साबधान रहें। संतान के स व्यापार में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी, आर्थी किस्ति आपकी बहतर भी होगी, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन मेहनत पुरा रह सकता है, हलाकि कम मेहनत में भी सफलता प्राप्ति की योग बन रहे हैं, तो मेहनत में आपको फिर भी को खत्म हो सकते हैं स्वास्त में भी सुधार होगा दाएं हाथ या सरीर के किसी विदायंग में चोट लग सकती है तो समल करें प्रेम समन की बात के दाम पत्ते जीवन सुख में रहेगा घर में खोशी का माहौल बना रहेगा आज किन उड़त की दाल खाएंगे तो आपके लि मिलेगा कुछ छेतरों में नई शुरुवाद भी हो सकती है किसी परकार के धर्मिक कारी करने के योग भी बन रहे हैं परिवार के सुक्षविधाओं का विश्थार संभव है संतान के तरप से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है खास करके संतान की गत्वी धियों से वाद शुरुषे में नियाकारी आरम करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्ची तौर पर हो निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं पैसे के लेंग देन में किसी के जूट के कारण आपको नुकसान हो सकता है कोई अटका हुआ फसावा धन भी अचा रहने वाला है सुबह सुबह अंकूरित अनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप स्वस्त भी रहेंगे प्रेम समंद की बात के जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे आज के चांदी के बरतन मे खीर खाएंगे तब के लिए सुबह रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग क्रीम करल लकी निमबर रहने वाला चार तो मित्रों यह तो थाज का संपून राशी पल कल के संपून राशी पल देजी हो है धर्मसिच्चा के साथ अब देखते हैं धर्मसिच्चा जेर मता देख